Hello guys, welcome back to my channel. तो सर्दियों में आज हम बनाएँगे निमोना। निमोना सर्दियों में मटर और आलू का सीज़न है तो निमोना तो खाना बनता है। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ हमने धनिया लिया है, मिर्ची ली है, अदरक, छः सात लहसुन, वड़ी, दो टमाटर, एक कप मटर, दो आलू और हींग लिया है। चलिए हमने मटर को जार में डाल दिया। अब हम इसे दरदरा पीस लेंगे। देखिए हमने मटर को दरदरा पीस लिया है। अब हम जार में लहसुन, अदरक, मिर्ची और धनिया डाल देंगे। देखिए हमने इसको पीस लिया। यहाँ हमने दो टमाटरों को काट लिया, जीरा लिया, चार वड़ी ली है और धनिया लिया है। चलिए शुरू करते हैं। सरसों के तेल में हमने आलू को डाल दिया है। इसे चार पाँच मिनट फ्राई करेंगे। इसके ऊपर हमें एक पतली सी लेयर लानी होगी। देखिए हमारे आलू फ्राई हो चुके हैं, आप देख सकते हैं।
तो हमने सरसों के तेल में जीरा, हींग और वड़ी डालकर उसे फ्राई कर लिया है।
इसमें हमने वड़ी फ्राई होने के बाद हम उसे निकाल लेंगे। अब हम इसमें पेस्ट धनिए के साथ डालकर उसे फ्राई करेंगे। यहाँ हमने मटर का भी जो दरदरा पेस्ट बनाया था उसे भी डालकर इसे फ्राई कर लेंगे। देखिए हमारी मटर अच्छे से फ्राई हो चुकी है, देख सकते हैं आप। हमने इसमें अब आलू डाल दिया है, इसे थोड़ा चलाएंगे। चलिए अब इसमें हम पानी डाल देते हैं। देखिए हमने पानी डाल दिया है। इसमें अब हम स्वादानुसार नमक डाल देंगे और साथ ही जो हमने वड़ी फ्राई किए थे वो भी डाल देंगे। अब हम इसमें एक उबाल आने के बाद टमाटर डाल देंगे, फिर इसे पकने के लिए रख देंगे। अब देखिए हमारा निमोना तैयार हो चुका है। आप देख सकते हैं सुपर यमी निमोना तैयार हो चुका है। चलिए अब हम इसे परोस लेते हैं। आप देख सकते हैं हमारा निमोना सुपर यमी निमोना तैयार हो चुका है। हम इसे चावल के साथ खा रहे हैं, आप जिसके साथ खाना चाहे खा सकते हैं।